हाय फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको बालों को नेचुरली karetin Treatment करने का एक आसान सा घरेलू उपाय बताने जा रही हूँ। इस नुस्खे से आपके बाल बहुत जल्दी सिल्की स्ट्रेट हो जाएंगे, साथ ही आपके बालों में बहुत अच्छी सी शाइन आएगी। इसके इस्तेमाल से आपके बाल जड़ से मजबूत होंगे, साथ ही उनका टूटना झड़ना भी बंद हो जाएगा। इसके लिए सबसे पहले आपको लेना होगा एलोवेरा। एलोवेरा हमारे बालों के लिए काफ़ी अच्छा होता है। यह हमारे बालों को सॉफ्ट बनाता है, शाइनी बनाता है, साथ ही हम हमारे बालों को स्ट्रेट करने में भी काफ़ी हेल्प करता है। आपको अपने बालों की लंबाई के अनुसार एलोवेरा जेल लेना है। इसके इस्तेमाल से आपके बाल मजबूत तो होंगे ही, साथ ही आपके बालों में अच्छी सी शाइन आएगी। साथ ही आपके बालों के रूखेपन को दूर करने में काफ़ी हेल्प करता है, कि आपके बालों को स्ट्रेट करने में भी बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। अब इसमें आपको जो चीज़ मिक्स करनी है वो है कोकोनट ऑयल। नारियल तेल भी हमारे बालों में मजबूती लाता है, साथ ही नारियल तेल के इस्तेमाल से हमारे बाल सिल्की, शाइनी और मजबूत होते हैं। यह बालों के रूखेपन को भी दूर करता है, आपके बालों में अच्छा सा शाइन लाता है। इसके बाद जो इसमें चीज़ मिक्स करनी है वो है बादाम का तेल। बादाम का तेल विटामिन ई से भरपूर होता है, जो हमारे बालों को पोषण देकर हमारे बालों को मजबूत बनाता है और हमारे बालों की ग्रोथ को तेज करता है। अब इसमें आपको मिक्स कर लेना है, आपको लेना है विटामिन ई। विटामिन ई के इस्तेमाल से बालों की ग्रोथ तो होती ही है, साथ ही यह हमारे बालों को मजबूत बनाता है और सिल्की स्मूथ बनाता है। इसके इस्तेमाल से बालों का रूखेपन में काफ़ी सुधार आता है। यह आपके बालों के रूखेपन को बहुत ही आसानी से दूर कर देता है। इन सारी चीज़ों को आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है और एक अच्छा सा पेस्ट आपको तैयार कर लेना है। इस तरह से बिल्कुल क्रीम की तरह ये पेस्ट तैयार हो जाएगा। अब इसे आप अपने बालों पर अच्छे से लगाएं। इसे जड़ से सिरे तक अच्छी तरह से लगाने के बाद इसे आधे घंटे के लिए लगाकर रखने दें और उसके बाद अपने बालों को वॉश कर लें। आप पहले इस्तेमाल में ही पाएंगे कि आपके बालों का रूखेपन बहुत ही आसानी से दूर हो गया है, बाल सिल्की स्मूथ और शाइनी हो गए हैं। साथ ही यह आपके बालों को मजबूत भी बनाएगा, आपके हेयर फॉल की समस्या को भी दूर करेगा। यह आपके बालों को अच्छे से नरिश करेगा, नेचुरल ये karetin का काम करेगा। इससे आपके बाल बहुत ही ज़्यादा सिल्की और स्मूथ हो जाएंगे। मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर जरूर करें। बेल बटन को क्लिक कर लें नए वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।